Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं Class-10 का चैप्टर नंबर 11 जिसका नाम है वीनिर्माण उद्योग। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है आपके सामने, भारत आधुनिक उद्योग का प्रारंभ किन उद्योगों से माना जाता है? भारत में जो आधुनिक उद्योग है उनका प्रारंभ किन उद्योगों से माना जाता है? तो वो आपके सूती वस्त्र उद्योग और जूट उद्योग, यहाँ से शुरुआत इसकी मानी जाती है। सर्वप्रथम 1845 में मुंबई में सूती वस्त्र उद्योग स्टार्ट हुआ था और जूट उद्योग 1855 में स्टार्ट हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की प्रथम औद्योगिक नीति किस वर्ष जारी की गई? भारत की जो प्रथम औद्योगिक नीति थी वो किस वर्ष जारी की गई है? तो ये आपकी 1948 में सर्वप्रथम जारी की गई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस उद्योग को औद्योगिक विकास का आधार स्तंभ व उद्योगों की जननी कहा जाता है? किस उद्योग को औद्योगों का औद्योगिक विकास का आधार स्तंभ व उद्योगों की जननी कहा जाता है? तो उद्योगों की जननी आप जान सकते हैं, लौह इस्पात उद्योग जो होता है उसको उद्योगों की जननी या औद्योगिक विकास का आधार स्तंभ कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लौह इस्पात उद्योग की स्थापना कहाँ मानी जाती है? जो सर्वप्रथम लौह इस्पात उद्योग प्रारंभ हुआ वो कहाँ से हुआ? तो ये आपका बाराकर आयरन वर्कर्स स्टार्ट हुआ था कुल्टी के पश्चिम बंगाल में, तो पश्चिम बंगाल के कुल्टी में। तो बाराकर आयरन वर्कर्स से भारत में लौह इस्पात उद्योग की स्थापना मानी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Tata iron and steel company की स्थापना कब, कहाँ व किसने की? Tata iron and steel company जो है उसकी स्थापना कब हुई, कहाँ हुई और किसने की? तो इसकी जो स्थापना 1907 में हुई, साकची में हुई और जमशेदजी जो टाटा थे उन्होंने इसकी स्थापना की। ठीक है, तो कहाँ कब हुई? 1907 में हुई। कहाँ हुई? साकची में हुई। और किसने की? जमशेदजी टाटा द्वारा इसकी स्थापना की गई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत लौह इस्पात कंपनी की स्थापना कब व कहाँ की गई? भारत लौह इस्पात कंपनी की स्थापना कब की गई? तो कब की गई? ये 1909 में की गई और आसनसोल के निकट हीरापुर में इसकी स्थापना हुई थी। भारत लौह इस्पात कंपनी जो है 1909 में स्थापित हुई थी आसनसोल में, और जो हीरापुर, सॉरी आसनसोल के निकट हीरापुर में स्थापित इसको किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सन 1936 में कुल्टी व हीरापुर के कारखानों को मिलाकर क्या नाम दिया गया?
जो 1936 था सन, उसमें कुल्टी का जो कारखाना था और हीरापुर का जो कारखाना था, इन दोनों को मिलाकर एक नया नाम दिया गया। तो वो नाम क्या था? वो था Indian Iron and Steel Company, Indian Iron and Steel Company. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्टील कॉर्पोरेशन ऑफ बंगाल की स्थापना कहाँ की गई? स्टील कॉर्पोरेशन ऑफ बंगाल की स्थापना कहाँ की गई? तो ये आपकी 1937 में बर्नपुर, आपको पता है बर्नपुर काफी इंपॉर्टेंट है, जो इसको के पार्ट में माना जाता है, है ना। तो उन्नीस सौ तिरपन में इसको इसको में विलय कर लिया गया, उन्नीस सौ सैंतीस में स्थापित हुई थी और बर्नपुर के अंदर स्थापित हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के, देखिए जितनी भी आपका लौह इस्पात उद्योग है उसका मुख्यतः जो विकास हुआ वो पंचवर्षीय योजनाओं के तहत किया गया। ठीक है, तो इसमें पंचवर्षीय योजनाओं से संबंधित क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत ब्रिटिश सहयोग से लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित किया गया? द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत ब्रिटिश सहयोग से लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित किया गया? तो यह आपका दुर्गापुर पश्चिम बंगाल के अंदर स्थापित किया गया था। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत ब्रिटिश सहयोग से, किस सहयोग से? ब्रिटिश सहयोग से लौह इस्पात कारखाना जो हुआ था बंगाल पश्चिम बंगाल के अंदर दुर्गापुरा में, वो ब्रिटिश सहयोग से हुआ था और द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत जर्मनी के सहयोग से, देखिए पिछला क्वेश्चन क्या था, ब्रिटिश के सहयोग से, लेकिन यहाँ पे क्या है, जर्मनी देश का जो सहयोग था उसके सहयोग से कौन सा लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? यहाँ पर केवल देश बदला है, बाकी क्वेश्चन एज इट इज है। तो जर्मनी के सहयोग से कौन सा लौह इस्पात कारखाना स्थापित हुआ द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत? तो ये आपका राउरकेला में जो उड़ीसा के अंदर जो कारखाना है लौह इस्पात कारखाना, वो द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया। Next question, same question but different country, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत रूस के सहयोग से लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित किया गया? द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत रूस के सहयोग से लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित किया गया? तो ये आपका भिलाई के अंदर जो छत्तीसगढ़ में है स्थापित किया गया था। आपको पता है भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला ये सभी के सभी बहुत इंपॉर्टेंट कारखाने हैं लोहे के आज के वक्त में भी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथी पंचवर्षीय योजना जो हुई उसमें एशिया का सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना स्थापित किया गया, कौन सा है वो? तो वो आप जानते हैं बोकारो। बोकारो जो झारखंड में है, यहाँ पर जो चौथी पंचवर्षीय योजना के तहत एक लौह इस्पात कारखाना स्थापित किया गया जो एशिया का सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना भी है। ठीक है, झारखंड के बोकारो के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी सेल, ठीक है, सेल की आपको फुल फॉर्म भी याद होनी चाहिए, की स्थापना किस वर्ष की गई? स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया या सेल की स्थापना किस वर्ष की गई? तो ये सन 1973 में की गई थी, ठीक है, 1973 में सेल को स्थापित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश के सार्वजनिक क्षेत्र के सभी कारखानों के प्रशासनिक कार्य किसके द्वारा किया जाता है? प्रशासनिक कार्य जितने भी सार्वजनिक क्षेत्र के जो कारखाने हैं उनका प्रशासनिक कार्य किसके द्वारा किया जाता है? तो उसका ऑथराइजेशन आपकी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी सेल के पास है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 2015 में भारत विश्व भर में कच्चे लोहा उत्पादक के तौर पर किस स्थान पर आता है? 2015 से पहले ये आठवें स्थान पे आता था, लेकिन जैसे ही 2015 आया तो इसका उत्पादन काफी मात्रा में बढ़ गया और ये विश्व में तीसरे स्थान पे सबसे बड़ा उत्पादक देश कहलाने लगा। हमारा जो भारत देश है वो 2015 से कच्चे लोहे उत्पादन में तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है, ठीक है। Next question, direct reduced iron को किस अन्य नाम से जाना जाता है? डायरेक्ट रेड्यूस्ड आयरन को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो ये आपका है स्पंज आयरन। स्पंज आयरन के नाम से भी इसको जाना जाता है और आपको जानकारी होनी चाहिए स्पंज आयरन का उत्पादन हमारे भारत देश में सबसे ज्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्पंज आयरन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? स्पंज आयरन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो मैंने आपको बताया था स्पंज आयरन का उत्पादन हमारे देश में सबसे ज्यादा होता है, मतलब भारत ही ऐसा देश है जिसमें सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? भारत है। स्पंज आयरन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में इस्पात उपभोक्ता के तौर पर भारत किस स्थान पर आता है? विश्व में इस्पात उपभोक्ता यानी जो हमारे यहाँ खपत होती है या यूटिलाइज किया जाता है इस्पात को, यूटिलाइजेशन के तरह तरह से देखा जाए तो भारत का किस स्थान पर आता है? तो विश्व में तीसरा स्थान इसका आता है, तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता है। चीन और अमेरिका इसमें प्रथम और द्वितीय हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस्पात क्षेत्र देश के सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी का कितना प्रतिशत योगदान दे है? जो इस्पात क्षेत्र है हमारा देश का, उसका जो जीडीपी में कितना योगदान है तो वो मात्र दो प्रतिशत है, ठीक है, दो प्रतिशत योगदान है इस्पात क्षेत्र का हमारे देश की जीडीपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विशाखापट्टनम स्थित इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? विशाखापट्टनम स्थित इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? इस चैप्टर के अंदर एक टेबल दिया गया है।
लौह इस्पात से कंसर्निंग या इस्पात उद्योगों से कंसर्निंग, तो उसमें जो इम्पोर्टेंट ज़्यादा मुझे लगे उन क्वेश्चंस को मैंने निकाल दिया है। बाकी मैंने टेबल आपको इस वीडियो के लास्ट में प्रोवाइड करा दी है। आ, मुझे लगता है कि वो टेबल ही आपको एक बार अच्छे से देख लेनी चाहिए, ठीक है। तो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे वो मैंने निकालने का प्रयास किया है और जो बाकी क्वेश्चंस हैं उनको आपको खुद को देखना होगा, ठीक है। नेक्स्ट आंसर देखिए इसका, बैलाडीला की खाने, जो विशाखापट्टनम स्थित इस्पात उद्योग है वहां पे जो लौह अयस्क की प्राप्ति जो होती है वो बैलाडीला की खानों से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोकारो इस्पात उद्योग जो है उसमें लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? बोकारो इस्पात उद्योग जो है उसकी लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? देखिए ये बोकारो हुआ, दुर्गापुर हुआ, विशाखापट्टनम हुआ, राउरकेला हुआ, इन सभी की लोकेशन हम पिछले क्वेश्चंस में याद कर चुके हैं, देख चुके हैं, तो वो आपको बार बार रिपीट भी करना है, ठीक है। तो हमें इसका आंसर होना पता होना चाहिए। बोकारो इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? तो वो आपकी क्योंझर की किरीबुरू की खाने हैं। ये क्वेश्चन पहले भी हो आ चुका है, तो इस क्वेश्चन पे ध्यान रखिएगा। क्योंझर की किरीबुरू की किरीबुरू की खाने जो हैं बोकारो इस्पात उद्योग में लौह अयस्क की प्राप्ति क्योंझर की किरीबुरू खाने के द्वारा प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दुर्गापुर स्थित इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? दुर्गापुर जो स्थित इस्पात उद्योग है यहाँ पे लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? तो ये आपकी नोआमुंडी गुआ की खाने हैं। नोआमुंडी गुआ की खाने के द्वारा यहाँ पर लौह अयस्क प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भिलाई स्थित इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? भिलाई स्थित इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? तो कौन से हैं ये? डल्ली की खानों के द्वारा यहाँ पे की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राउरकेला स्थित इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? राउरकेला स्थित इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? तो सुंदरगढ़ और क्योंझर की खाने हैं, वहां से यहाँ पर लौह इस्पात प्राप्त होता है या लौह अयस्क प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विस्को इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? विस्को यानी V I S C O, visco इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? तो ये आपकी केमन गुड्डी की खानों से इसे प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको इस्पात उद्योग डबल I S C O, ठीक है, इसको इस्पात उद्योग के तहत अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? तो वह सिंहभूमि, मयूरगंज, कोल्हन व क्योंझर की खानों से आपका लौह अयस्क प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टिस्को टी I S C O, ठीक है, टिस्को इस्पात उद्योग के तहत लौह अयस्क की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है? टिस्को कहाँ पे है? जमशेदपुर, टाटा वाला है, है ना।
कहाँ से आया है यहाँ लौह अयस्क? तो वो आपका आता है नोवा मुंडी और गुरमहीसानी खानों से। नोवा मंडी और गुरुमहीसानी खानों से यहाँ पे लौह अयस्क प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टिस्को इस्पात उद्योग की उत्पादन क्षमता कितनी है? आपको पता होना चाहिए हमारे यहाँ पर जो लौह इस्पात उद्योग है उसमें सबसे ज्यादा लौह इस्पात जो इस्पात उद्योग की जो सबसे ज्यादा क्षमता है वो टिस्को की है। वो कितनी है? 40 लाख टन है। टिस्को की अकेले की जो उत्पादन क्षमता है वो 40 लाख टन है। ओके, तो बच्चों इस चैप्टर में मैं इस चैप्टर के इस पार्ट में मैं इतने ही क्वेश्चन देता हूँ। नेक्स्ट पार्ट में हम और डिस्कशन करेंगे जिसमें हम सूती वस्त्र उद्योग के बारे में और कागज उद्योग और बहुत सारे अभी उद्योग बाकी हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। इसके ये जो आपके क्वेश्चंस हैं ये एक टेबल से लिए गए हैं जो कि आपके सामने ये रही। इसमें जो इम्पोर्टेंट लाइन है एक तो ये है टिस्को, ये है कहाँ पर, ये डिटेल आपको इसमें दे रखी है। टिस्को जमशेदपुर में है, इसको आपकी कल्टी, हीरापुर और बर्नपुर के अंदर है, इसको आपकी भद्रावती में है, राउरकेला इस्पात कारखाना राउरकेला के अंदर ही है, भिलाई भिलाई के अंदर है, दुर्गापुर दुर्गापुर के अंदर है, बोकारो बोकारो के अंदर है, विशाखापट्टनम विशाखापट्टनम के अंदर है। ये क्वेश्चंस जो है आपकी लोहा की जो प्राप्ति के जो क्षेत्र हैं, जो खाने हैं, उनके मैंने सभी क्वेश्चंस में आपको डाल दिए हैं। कोयला प्राप्ति के क्षेत्र, कोयले के जो काम किया था आपने, कोयला से कंसर्निंग जो डिटेल हमने पढ़ी थी उसमें काफी हद तक इन नाम आ चुके हैं और जो नहीं आए वो आप एक बार उनको देख लीजिएगा। इसी तरह मैग्नीज है, मैग्नीज से क्वेश्चन ज्यादा नहीं किए जाते हैं इसलिए मैंने इसको इम्पोर्टेंस नहीं दी है, ठीक है। तीसरा, जल प्राप्ति क्षेत्र से कंसर्निंग क्वेश्चन आते तो नहीं है लेकिन ये काफी इंपॉर्टेंस रखते हैं कि जैसे कि आप मान लीजिए भद्रावती है जो विस्को के पास में है, विस्को जो भद्रावती के पास है, भद्रावती नदी भी यहीं से बहती है, तो ये कहाँ, इसका जो वाटर सोर्स है वो भद्रावती नदी है, क्योंकि आप कोई भी इस्पात उद्योग है वहाँ एक जल प्राप्ति क्षेत्र बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। तो ये कहाँ से इनको पानी प्राप्त होता है या फिर किस सहायक नदी, वो सॉरी किस नदी के आसपास ये स्थित है या किस जल स्रोत के आसपास ये स्थित है, तो ये चीजें हमें पता होनी चाहिए। तो इसके लिए आपको एक बार इनको भी नजर घुमाकर देख लीजिएगा। बाजार है, बाजार में से क्वेश्चन सामान्य तौर पर नहीं पूछे जाते हैं, बहुत रेयर चांसेस हैं कि यहाँ से कोई क्वेश्चन पूछा जाए। उत्पादन क्षमता में सबसे ज्यादा जो है उसकी उत्पादन क्षमता पूछी जाती है जो कि टिस्को की है, जो मैंने क्वेश्चंस में आपका डाल दिया है। दूसरा आपका जो है बोकारो इस्पात कारखाना है जिसमें 25 लाख टन की कैपेसिटी इसमें दिखाई गई है, ठीक है। बाकी के हैं लेकिन इतना नहीं है, तो जो टॉप थ्री हैं वो आप ज़्यादा से ज़्यादा याद कर लीजिए, बाकी इसमें नहीं पूछी जाती है, ठीक है। तो आपका टोटल ये जो आपकी टेबल है इसके ऊपर एक अच्छे से एक बार देख लीजिएगा। तो इसी के साथ आपका जो लौह इस्पात उद्योग है उसका मटेरियल होता है यहीं पे समाप्त। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।